मुद्दा है जो बेंकिंग फ्राड होते हैं जो किसी भी प्रकार से आपके खाते से पैसा निकाल लिया जाता है ट्रांजेक्शन करवा लिया जाते हैं कुछ लालच दे कर उस प्रकार की इस्तिती में क्या करें उसके लिए एक बड़ी अच्छी तातकालिक विवस्ता है जो बहुत कम लोगों को भी मालूम है इसमें MHA ने एक नंबर जारी किया है ये नंबर में आपको कई बार दो या तीन बार रिपीट करूँगा 155-260 ये नंबर है 155-260 फोन नंबर है एक सो पच्पन-260 ये नंबर को नोट डाउन करके रखिए कभी भी किसी भी कारण बश अगर कोई फ्राड होता है आपके साथ तो ततकाल इस नंबर पर फोन लगाए उस रेइस्टर नंबर से जो रेइस्टर नंबर या जो भी आपका फोन नंबर है जो बेंकिंग के ट्रांजेक्शन के लिए किसी प्रकार के बेंकिंग ट्रांजेक्शन के लिए रेइस्टर है उस नंबर से आप ये 155-260 फोन लगाई है आप वा फोन आप बताएंगे तो आपसे कुछ जानकरिया ली जाएंगी जैसे के नंबर का कोई दूसरा जहां सा दे के आपसे पिन वगएरा भी पूछ सकता है तो एक तो ये नंबर आप विशेश रूप से ध्यान रखिए जब आप ये बता देंगे तो ये विवस्ता इस प्रकार से की गई है MHA द्वारा जिसमें साइबर रास्ती साइबर क्राइम ब जाता है बेंकिंग एजेंसी को चला जाता है क्योंकि जब फ्राड होता है एक बेंक से दूसरे बेंक के में ट्रांजेक्शन होने में थोड़ा टाइम लगता है ये बेंक अपनी फार्मलेटी करता है फिर वो दूसरे को ट्रांसफर करता है फिर वो बेंक करता है तब जाके मैं आपकी जानकरी में रखना चाहूंगा कि इस नंबर के आने से करोड़ो रुपए वापस कराए गए हैं M.H. द्वारा और साइबर पुलिस द्वारा करोड़ो रुपए वापस हुए हैं लोगों को ये मालूम नहीं है 155-260 ये एक ऐसा नंबर है इसमें आप इसको जरूर रखिए विदिन 24 आवर्स अगर आप बताएंगे तो 100% आपका पैसा वापस आने की इसमें शिवरिटी रहती है आही जाता है अगर 24 घंटे के बाद आपको पता चलता है तो भी आप इस पोर्टल पर जो की नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल है इस पोर्टल पर आप अपनी एप्लिकेशन अपनी शिकाहत दर्ज कर दें वो पोर्टल एक्टिव होके सारी सार्च करता है सारा सब कु होती है या फिर उन्हों को आइडेंटिफाई कर लिए जाता है जिनने बदाशी की